हेलो स्टूडेंट्स, हमारे इस M H T C E T series में, M H T C E T last moment series में मैं आपको जितने भी फॉर्मूले हैं फिजिक्स से रिलेटेड, उन सभी फॉर्मूलों का एक्सप्लेनेशन, उसके प्रॉपर यूनिट्स और उसे कहाँ और कब अप्लाई करना ये सब बताऊंगा। अगर आपने M H T C E T के लिए कुछ भी नहीं पढ़ा, बिल्कुल शॉर्ट नोट्स नहीं बनाए, तो ये वीडियो आपके लिए ही है। ओके, तो आज हम टॉपिक लेके आए हैं वेव मोशन, यानी कि आपका superposition of waves, super water position of wave, ये चैप्टर मैं आपके लिए लेके आया हूँ। ओके, चलो एक एक क्वेश्चन को, एक एक फॉर्मूले को देखते हैं। सबसे पहला जो फॉर्मूला आता है बच्चों, सबसे पहला जो फॉर्मूला आता है वो है आपका वेव इक्वेशन। क्या चीज़? Wave equation. अब ये वेव इक्वेशन एक बार देख लो। वेव इक्वेशन क्या होता है आपका, y equals to A sine omega t minus K x, ये आपका बेसिक वेव इक्वेशन होता है। इसे हमें दो तीन टाइप में हम लिख सकते हैं। जैसे कि एक एक टर्म के बारे में बता देता हूँ। ए क्या है बच्चों आपका, A is your amplitude. A क्या है आपका एम्पलीट्यूड। ओमेगा क्या है बच्चों आपका, omega is two pi by capital T, ठीक है। के क्या है बच्चों यहाँ पे, के मतलब होता है वेव नंबर और वो होता है टू पाई अपॉन लैम्डा। क्या होता है, टू पाई अपॉन लैम्डा। तो मैं इसी इक्वेशन को कुछ ऐसे फॉर्मेट में भी लिख सकता हूँ मैं, देख लो, y equals to A sine, तो यहाँ पे इसी इक्वेशन को हम दूसरे फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं। कैसे लिखोगे आप, y equals to A sine, देखो ओमेगा के जगह पे मैं टू पाई डाल देता हूँ, ओके, तो इसको मैं थोड़ा अच्छे से लिखता हूँ, two pi in bracket, okay, small t upon capital T minus x upon lambda. ये फॉर्मेट में भी तो मैं लिख सकता हूँ। कैसे लिखा आपने, देखो ये टू पाई से अंदर मल्टीप्लाई करो, ये टू पाई से यहाँ पे मल्टीप्लाई करो, two pi upon capital T is omega, two pi by lambda is K, that is wave number. तो आपको इस फॉर्मेट में भी दे सकते हैं वेव इक्वेशन, ओके। या फिर, या फिर और एक फॉर्मेट होता है इसका, और एक फॉर्मेट होता है इसका, देखो y equals to A sine omega t minus two pi x upon what रे लैम्डा, ये भी एक फॉर्मेट है। अब इस फॉर्मेट में क्या होता है, आपको के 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 जगह पे कुछ ऐसी वैल्यू दे के रहेंगे, तो ठीक है ना, ये तीनों फॉर्मेट जो है बहुत आसान है। ओके, चलो नेक्स्ट फॉर्मेट की तरफ चलते हैं या नेक्स्ट इक्वेशन की तरफ चलते हैं। तो आपका जो सेकंड इक्वेशन होता है या सेकंड फार्मूला जो होता है वो आपको ये बताना होता है कि आपका जो वेव है, आपका जो वेव है वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है या निगेटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है, ये बताना होता है। तो यहाँ पे क्या है बच्चों, देखो y equals to A sine omega t minus K x. अगर आपकी इक्वेशन में यहाँ पे, अगर आपकी इक्वेशन में यहाँ पे निगेटिव साइन है तो दिस इज, दिस इंडिकेट्स कि आपका वेव जो है पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है। कहाँ जा रहा है, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में। अगर यही इक्वेशन में यहाँ पे पॉजिटिव होता है, यानी कि कुछ ऐसे होता है equation y equals to A sine omega t plus k x, ये इक्वेशन होता है। तो यहाँ पे बच्चों ये आपका जो वेव है निगेटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है। सिंपल इजी है ये कॉन्सेप्ट। आगे बढ़ूँ मैं, चलो और आगे चलते हैं। उसके बाद का नेक्स्ट फॉर्मूला आता है बच्चों, formula number three, that is phase difference. क्या चीज? Phase difference, phase difference. अब बच्चों फेज डिफरेंस यानी कि डेल्टा फाई, इसके दो फॉर्मूले हैं। एक होता है आपका two pi by lambda, two pi by lambda into path difference that is delta x. अब ये डेल्टा एक्स क्या है? Path difference. पाथ डिफरेंस मतलब क्या? दो पार्टिकल के बीच में का डिफरेंस। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे ये मान लो कि आपका एक वेव है, ये क्या है आपका एक वेव है। तो मैं दो पार्टिकल लेता हूँ, ये एक पार्टिकल लेता हूँ, यहाँ पे इसको नाम देते हैं पी वन, और दूसरा पार्टिकल लेता हूँ, चलो यहाँ पे लेता हूँ, इसको नाम देते हैं पी टू। इन दोनों पार्टिकल के बीच में जा, बीच में का जो डिस्टेंस है this is delta x. Okay, तो चलो इजी क्वेश्चन था, इजी फॉर्मूला था। नेक्स्ट फॉर्मूले की तरफ जाते हैं, फॉर्मूला नंबर चार, दैट इज फेज डिफरेंस और टाइम डिफरेंस में, यानी कि आपका जो फेज डिफरेंस है बच्चों, फेज डिफरेंस है, ये इसका और एक फॉर्मूला है two pi upon capital T into delta T. अब डेल्टा टी मतलब क्या, यहाँ पे डेल्टा टी मतलब बच्चों होता है टाइम डिफरेंस। कौन सा difference? Time difference, time difference. Okay, चलो नेक्स्ट पाँचवें नंबर के फॉर्मूले पे जाते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, जब दो वेव का सुपरपोजिशन होगा या दो वेव की जब मिक्सिंग होगी, क्या कहा मैंने, superposition of two wave, superposition of two wave, of two what रे वेव। तो यहाँ पे क्या होता है, दो वेव एक दूसरे के साथ ऐड होते हैं या मिक्स होते हैं, तो वहाँ पे जो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड आएगा वो बच्चों कुछ इस तरीके से आएगा, वा A equals to under root of A one का स्क्वायर ए टू का square plus two times A one A two cos phi. अब यहाँ पे ए वन ए टू क्या है, यहाँ पे ए वन मतलब एम्पलीट्यूड ऑफ इंडिविजुअल वेव, यहाँ पे क्या है एम्पलीट्यूड, ए वन एम्पलीट्यूड हो गया, ए टू भी एम्पलीट्यूड हो गया। ओके, उसके बाद जो आपका फाई है, फाई क्या है, phi indicate phase difference, phi indicate what रे, फेज डिफरेंस। ठीक है, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट जो फॉर्मूला है यहाँ पे, और वो होता है बच्चों equation of stationary wave. Equation of what, stationary wave, equation of stationary wave.
अब इक्वेशन ऑफ जो स्टेशनरी वेव होता है वो देख लो बच्चों, वो कुछ ऐसा दिखता है, two A cos two pi x, two pi x by what रे lambda into into sine sine two pi n T, sine what रे टू पाई एन टी। चलो इसको लगे तो मैं बड़ा करके लिखता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ ऐसे, just a second, into sine two pi n T, ठीक है। ये हो गया आपका स्टेशनरी वेव का इक्वेशन। तो स्टेशनरी वेव के इक्वेशन पे जनरली क्वेश्चन तो नहीं आते, क्वेश्चन जो आते हैं बच्चों वो कुछ इस तरीके पे आते हैं। देखो लॉज ऑफ वाइब्रेशन पे आएँगे क्वेश्चन आपको, किस पे आएँगे, laws of vibration, laws of what रे वाइब्रेशन। अब लॉज ऑफ वाइब्रेशन में क्या होता है, जो आपकी फ्रिक्वेंसी होती है, फ्रिक्वेंसी जिसको हम एन से दिखाएँगे, चलो यहाँ पे एन से नहीं दिखाता मैं एफ से ही दिखाता हूँ। फ्रिक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन वो बच्चों डिपेंड करती है आपके स्ट्रिंग के लेंथ पे, उसके टेंशन पे और मास पर यूनिट लेंथ पे। वेयर एम इज मास नहीं है, एम क्या होता है बच्चों यहाँ पे मास पर यूनिट लेंथ होता है। ओके चला जरा, जरा देखो अभी, तो यहाँ से प्रोपोर्शनैलिटी क्या आएँगी, देखो फोर्स, सॉरी फोर्स नहीं, frequency is inversely proportional to length of the string, ये फर्स्ट लॉ है, ठीक है। अगर ये फर्स्ट लॉ है लेकिन तो अगर प्रोपोर्शनैलिटी हम जब भी हम लगाते हैं तो आपको टी और एम इन दोनों को क्या करना पड़ेगा, अरे टी एंड एम इन दोनों को क्या करना पड़ेगा, कांस्टेंट लिखना पड़ेगा, तभी हम ऐसा लिख सकते हैं। तो हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं बच्चों, यहाँ से हम लिख सकते हैं F one L one F two L two, यहाँ से हम ऐसा लिखते हैं। ये है आपका first law of vibration. Okay, तो सेकंड लॉ क्या है, देखो फ्रीक्वेंसी जो है आपकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू है under root tension of the string, लेकिन कब, जब मास एंड एल क्या करना पड़ेगा आपको, कांस्टेंट रखना पड़ेगा। अगर आप मास और एल कांस्टेंट रख सकते हो तभी ये पॉसिबल है। तो यहाँ से फॉर्मूला क्या जनरेट होगा, F one upon under root T one equals to F two upon under root what रे टी टू, कुछ इस तरीके से फॉर्मूला जनरेट होगा, ठीक है। तो ये है आपका सेकंड लॉ, क्या है ये, second law of vibration. Third law देख लो, थर्ड लॉ देख लो, थर्ड लॉ तो और इजी है, वही प्रोपोर्शनैलिटी है कि जो फ्रिक्वेंसी है this is inversely proportional to mass per unit length. तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ बच्चों, F one root M one equals to F two root M two. ये हो गया आपका थर्ड लॉ ऑफ वाइब्रेशन। क्या ये इजी था? बहुत इजी था, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है बच्चों ऑर्गन पाइप। क्या चीज़? Organ pipe. अब ऑर्गन पाइप के जो कॉन्सेप्ट है वो बड़े इंटरेस्टिंग है। देखो अब यहाँ पे दो ऑर्गन पाइप होता है, एक होता है आपका open at close at one end यानी कि कुछ ऐसे दिखाई देगा क्लोज एट वन एंड और ओपन एट बोथ एंड कुछ ऐसे दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें शुरुआत करनी पड़ती है सबसे पहले फंडामेंटल मोड से। तो हम क्लोज एट वन एंड से स्टार्ट करेंगे, क्लोज एट वन एंड इससे स्टार्ट करेंगे हम। अगर इससे स्टार्ट कर रहे हैं देखो तो फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी जो होती है वो होती है बच्चों V upon four into L. अब एल क्या है? एल मतलब length of the organ pipe. ये जो भी आपका ऑर्गन पाइप रहेगा इसकी क्या रहेगी बच्चों, ये लेंथ रहेगी, ठीक है। वी मतलब वेलोसिटी ऑफ साउंड, ओके। तो यहाँ से हमें मिल गया, ये होगा फंडामेंटल मोड की फ्रीक्वेंसी। अब होता क्या है, क्लोज एट वन एंड में ओनली ऑड हार्मोनिक्स प्रेजेंट होते हैं। कितने हार्मोनिक्स प्रेजेंट होते हैं? ओनली ऑड हार्मोनिक्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब जरा इसके आगे चलते हैं। अब ओनली ऑड हार्मोनिक्स अगर प्रेजेंट है तो हमें पूछा जाता है कि भाई बताओ फ्रिक्वेंसी ऑफ फिफ्थ ओवरटोन। क्या कहा मैंने? Frequency of fifth overtone. Fifth मतलब जैसे कि पांचवें नंबर का ओवरटोन, थर्ड नंबर का ओवरटोन, जो भी नंबर का ओवरटोन आपको निकालना है उसकी frequency that is fifth overtone. तो यहाँ पे हमें फॉर्मूला आता है फ्रिक्वेंसी ऑफ फिफ्थ ओवरटोन। मैं लगे तो ऐसे ऐसे लिखता हूँ, और ये होता है बच्चों two P minus one into V upon four L. Okay, याद रहेगा। यहाँ पे पी मतलब क्या है? यहाँ पे पी मतलब होता है बच्चों पी नंबर का ओवरटोन। पी की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, first overtone, second overtone, third overtone, कुछ भी हो सकती है। क्लियर? तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं हम फिर, चलो नेक्स्ट। अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, that is tube open at both end. कहाँ पे? Tube open at both end, ये वाली केस देख लेते हैं। Tube open at both end. अब tube open at both end में क्या होता है समझो जरा इस पे। अब यहाँ पे all types of harmonics present होते हैं। क्या कहा मैंने? All type of what रे हार्मोनिक्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑड का कोई सीन नहीं है। और यहाँ पे फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी का जो फॉर्मूला आता है वो आता है आपका V upon twice L. Again L is what? Length of the organ pipe, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमें निकालना है frequency, frequency of fifth overtone, ठीक है, फ्रिक्वेंसी ऑफ what रे फिफ्थ ओवरटोन। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला आएगा फिफ्थ ओवरटोन का वो कुछ ऐसे आएगा, जो भी नंबर का ओवरटोन होगा उसे सीधा फंडामेंटल से मल्टीप्लाई कर दो। इसके पहले के केस में क्या था? इसके पहले के केस में टू पी माइनस वन था, ओके। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो सबसे आखिरी वाला पॉइंट है, दैट इज बीट फ्रिक्वेंसी. अब बच्चों यहाँ पे बीट फ्रिक्वेंसी का जो फॉर्मूला है वो सिंपल है। बीट फ्रिक्वेंसी मतलब क्या होता है? सिंपल सिंपल आपको जो भी इंडिविजुअल फ्रिक्वेंसी रहेंगी एफ वन और एफ टू, इन दोनों का क्या करना होता है बच्चों यहाँ पे डिफरेंस। हाँ, इसके न्यूमेरिकल थोड़े अलग रहेंगे, लेकिन बीट फ्रिक्वेंसी अगर मैं सिर्फ फॉर्मूला बोलूँ आपको तो F one minus F two ही लिखना है। लेकिन लिखते समय आपको ये देखना है कि जो ग्रेटर होगा उसे लिखना है पहले। जैसे कि अगर एफ वन ग्रेटर है एफ़ टू से तो ही ये वैलिड है। अगर आपका एफ़ टू ग्रेटर है एफ़ वन से तो हमें ऐसे लिखना पड़ेगा F equals to F two minus what रे एफ वन, हमें ऐसे लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा बच्चों तो इसको प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मैं आपके लिए हर एक, हर कोशिश करूँगा सीईटी में आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट देने की। Okay, thank you so much everyone.